आज की कहानी है एग्जाम पेपर चोर गिरोह। वार्षिक परीक्षा पास आ रही थी। सभी छात्र छात्राएं परीक्षा की तैयारी में जी जान से जुटे हुए थे, लेकिन कुछ छात्र अभी भी इस फिराक में थे कि कहीं से इम्पोर्टेंट प्रश्न मिल जाएं तो मज़ा आ जाए, कम मेहनत के ज़्यादा मार्क्स आ जाएंगे। इसी बीच स्कूल के पास ही एक दुकान पर कुछ छात्र परीक्षा के बारे में बात कर रहे थे। तभी एक व्यक्ति वहां आया और बोला, एग्ज़ाम के पेपर चाहिए क्या? एक छात्र ने कुछ सोचा और बोला, हाँ चाहिए। बाकी सभी ने उसे मना किया कि रहने दे, तैयारी बढ़िया हो रही है, कहाँ चक्कर में पड़ रहा है। वह छात्र जिसका नाम अंकित था, उसने किसी की एक ना सुनी। वह व्यक्ति बोला, तो आओ मेरे साथ। दोनों साथ साथ चल दिए। कुछ दूर चलने पर एक जगह रुककर उसने अंकित से कहा, मैं तुम्हें कल यहीं पर पेपर्स दूंगा और पेपर्स के पचास हज़ार रुपये लगेंगे। अंकित बोला, ये तो बहुत ज़्यादा हैं, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं। दूसरा, मुझे क्या पता कि पेपर्स असली हैं या नहीं। व्यक्ति बोला, चिंता मत करो, बिल्कुल असली हैं, चाहो तो पहले एक पेपर लेकर देख लो, उसके पाँच हज़ार रुपये लूँगा। पेपर लेने अकेले ही आना कल शाम सात बजे। अंकित बोला, ठीक है, कल आता हूँ। वापस जाते समय अंकित ये सोच रहा था कि कितना बड़ा खेल चल रहा है कि एग्ज़ाम पेपर ही बाहर आ गए। उसने एक प्लान बनाया कि कैसे इस गैंग को पकड़ा जाए और जेल की हवा खिलवाई जाए, जिससे जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उनका भविष्य खराब ना हो। घर जाकर उसने अपने तीन जिगरी दोस्तों को सारी बात बताई। चारों ने सोच विचार किया और अपने पेरेंट्स को भी इस बारे में बताया, तो सभी ने तय किया कि इस गैंग को जरूर पकड़वाएंगे। उन्होंने पुलिस से बात की और सारी बात को विस्तार से बताया और गैंग को पकड़ने का प्लान बनाया। तय हुआ कि अंकित पैसे लेकर उस व्यक्ति के पास जाएगा और उसे पेपर ले लेगा और कुछ दूरी पर बाकी तीनों दोस्त छुपे हुए होंगे। छुपने की जगह भी तय कर ली। जैसे ही अंकित पेपर लेगा तुरंत वे पुलिस को संकेत दे देंगे। सारी बातें तय करके अगले दिन सभी अपनी अपनी जगह पर पहुंच गए। ठीक सात बजे अंकित वहां पहुंचकर उस व्यक्ति का इंतजार करने लगा। कुछ देर बाद वो व्यक्ति आ गया और उसने अंकित से पैसे लेकर पेपर दे दिया और जाने लगा। सिग्नल मिलते ही पुलिस पहुंच गई और व्यक्ति को पकड़ लिया। पुलिस स्टेशन में जाकर उसने अपने दोनों साथियों का पता भी बता दिया और उसके दोनों साथी पकड़े भी गए। अंकित और उसके दोस्तों को सभी ने बधाई दी।